नमस्कार दोस्तों स्वागत है एक नए बिंटियों में आपका फिर से हम हार्तिक अभिनंदन करते हैं दोस्तों आज हम बात करेंगे ब्लैक रॉक के बारे में जी हाँ दोस्तों यदि आप भी अपने फोन में बैंक एकाउंट का पासवर्ड, ATM, PIN या फिर इंटरनेट बैंकिंग जैसी जानकारी सेव करके रखते हैं तो यह ख़बर सिर्फ और सिर्फ आपके लिए हैं दोस्तों क्योंकि एंड्रोइड फोन के लिए एक नया वाइरस आया है यह मैलवेर दोस्तों करीब 337 अर्था 337 एंडरोइड एप से जानकारी चुराने में सच्छम है जीन एप से यह डाटा ज़्यादा चोरी करता है उसमें जीमेल हो सकता है दोस्तों आपका अमेजन हो सकता है नेटफ्लिक्स और उबर जैसे एपस के नाम सामिल है दोस्तों ब्लैक रॉक मैलवेर के बारे में सबसे पहले मोबाइल सिकुरूटिव फ़र्म थ्रेट फैबरिक ने जानकारी दी दोस्तों यहां मैलवेर जो दोस्तों है किसी भी एप में लॉगिंग के दौरान ही आपके यूजर्स का डाटा चोरी करता है उधारन के तोर पर यदि आप अपने फोन में किसी बैंकिंग एप में पासवाड और यूजर आईडी डाल कर लॉगिन कर रहे है तो यहां मैलवेर उसे रिकॉर्ड करता है और मैलवेर जिस टेकनीक से डाटा चोरी करता है उसे ओभर ले कहा जाता है आता आप जल्द से जल्द समभल जाएं दोस्तों इस टेक्निक के ताहत malware वाले apps एक फरजी बेव पेज पर यूजर से लॉग इन करवाता है जबकि यूजर उसे असली पेज समझता है जबकि वो फरजी बेव होता है या malware यूजर से messaging, camera, gallery आदि को आपको बोलेगा access कर लें क अगर आप access नहीं करेंगे तो यह नहीं हो पाएगा तो आपको यह फरजी बेव के अधर था या फरजी mail के द्वारा आपसे वो access करने को मांगेगा यह malware user की फरजी Google update को भी notification देता है तो आप इससे कैसे बच सकते हैं दोस्तों या एप आम तोर पर antivirus एप को चकमा दे दे देता है ऐसे में आपके लिए अच्छा होगा कि आप किसी third party store या source में अपने phone से कोई भी app डाउनलोड ना करें साथ ही third party browser app का इस्तेमाल से भी बचे और किसी bank के app को phone में install करने से पहले दोस्तों उसकी सगन जाच कर ले और पड़ताल कर ले कि या यह bank का app है कि नहीं है औ कोई भी browser किसी भी प्रकार के click करने से बचे नहीं तो चुटकियों में आपके सारे का सारा मेनत की कमाई चली जा सकती है उमीद है दोस्तों यह जानकारी अगर अच्छी लगी तो please like, share और subscribe करे और हमें motivate करे धन्यवाद